Welcome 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 guys, welcome back to your own channel options guide. तो स्वागत है आपका एक और शानदार डेली मार्केट एनालिसिस वीडियो में। गैप अप के बाद बहुत ज़्यादा बड़ी रैली हमने नहीं देखी, लेकिन मार्केट ने न्यू हाई टेस्ट की। अब बड़ा क्वेश्चन है कि अब मार्केट किस डायरेक्शन में जा सकती है और क्या लेवल्स होने वाले हैं जिन पे मार्केट वर्क कर सकती है और हम क्या स्ट्रेटेजी फॉलो कर सकते हैं मार्केट में, इसमें हमें कैसे वर्क करना चाहिए, तो जानेंगे पूरा डिटेल एनालिसिस। लेकिन सबसे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं या आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लें। चलिए एनालिसिस पार्ट पे आते हैं। सबसे पहले Nifty का एनालिसिस देखते हैं। तो ये देखिए, ये हमारा Nifty का चार्ट है, फाइव मिनट चार्ट हम देख रहे हैं। मार्केट गैप अप ओपन हुआ, जो हमारा लेवल था इलेवन थ्री फिफ्टी आपको कहा था, ये अब हो सकता है मार्केट का रिवर्सल पॉइंट हो प्रीवियस वीडियो में, लेकिन मार्केट गैप अप के साथ इसे ब्रेक कर देता है। और फिर ये भी बताया था कि अगर इसे ब्रेक कर देता है तो हम नेक्स्ट लेवल 12,500 टेस्ट कर सकते हैं मार्केट में। अब थोड़ा वेट एंड वॉच का गेम प्लान होगा मार्केट में। 12,500 अब मार्केट के लिए मेजर रेजिस्टेंस है, इसके अबव मार्केट ने पहले प्रीवियसली वर्क ही नहीं किया है, तो उसके लिए अबव मैं आपको लेवल नहीं बता रहा हूँ। गेम प्लान क्या होगा, देखिए एफ आई भी बहुत ज़्यादा बाइंग कर रहे हैं, इसलिए भी मार्केट बुलिश चल रही है, लेकिन एफ आई किस दिन सेलिंग कर देंगे ना वो आपको पता भी नहीं चलेगा। ठीक है, एफ आई बाइंग सेलिंग करते रहते हैं, तो इस पे हम प्योरली डिपेंडेंट नहीं हो सकते कि एफ आई बाइंग कर रहे हैं अभी तो मार्केट यहाँ से बुल रन ही जाता रहेगा, वो कभी भी सेल भी कर सकते हैं, उनका कोई लॉक इन पीरियड नहीं है कि उन्होंने बाय किया वो होल्ड ही करेंगे। ठीक है, तो आपको अब ध्यान रखना है कि मार्केट 12,500 पे कैसे रिएक्ट करती है। अगर इसे भी ब्रेक करती है आप लॉन्ग पोजीशन बना सकते हैं, लेकिन वहाँ भी आप हेजिंग के साथ लॉन्ग पोजीशन बनाएं, क्योंकि मार्केट ने इतना कंटिन्यूस अपना बुल रन दिया है ना, तो किस लेवल पे प्रॉफिट बुकिंग करेंगे, किस लेवल तक मार्केट जाएगा, ये एग्जैक्टली प्रेडिक्ट करना मुश्किल है। तो थोड़ा सा अब आपको ध्यान से ट्रेड लेना है। 12,500 के अबव बिल्कुल आप लॉन्ग्स बनाएं, लेकिन हेजिंग के साथ ट्रेड करें। वहाँ हेज के साथ, हेज वाली वीडियो आपने नहीं देखी है तो वो मैं आई बटन पे आपको दे दूंगा कि हेज आप कैसे कर सकते हैं। तो वो हेज के साथ अपने ट्रेड्स बनाएं और वहाँ फिर अपने ट्रेड आप कैरी कर सकते हैं। और शॉर्ट्स बनाने तो उसके लिए भी आपको रश नहीं करना है, उसके लिए भी आपको क्विक एंट्री नहीं लेनी है, वहाँ भी आपको लेवल का वेट करना है, जो हमारा मेजर लेवल है अब ट्वेल्व थ्री फिफ्टी। ट्वेल्व थ्री फिफ्टी को मार्केट जिस दिन ब्रेक करेगा उस दिन आप अपने शॉर्ट्स बना के कैरी कर सकते हैं। लॉन्ग के लिए ट्वेल्व फाइव हंड्रेड, तो इन वन फिफ्टी की रेंज में ना आप अवॉइड कीजिए ट्रेड्स। ये जो रेंज है वन फिफ्टी पॉइंट्स की, यहाँ अपने आप ट्रेड अवॉइड कर सकते हैं कि मार्केट में यहाँ क्लियर डायरेक्शन अब नहीं है, हम ऑलमोस्ट इस लेवल को टेस्ट कर लेंगे तो हो सकता है मार्केट इन लेवल के बीच में ही करते रहे। किसी साइड ब्रेकआउट मिलता है तो आप लॉन्ग बनाएं हेज के साथ, और शॉर्ट बनाने तो आपको ट्वेल्व थ्री फिफ्टी के ब्रेक होने का वेट करना पड़ेगा। और इंट्राडे के लिए फिर भी आपके हेल्प के लिए अगर आप कोई ट्रेड लेते हैं, आपके पास कैपिटल कम है, आप हेज इतना ईजिली नहीं बना सकते, तो आप इस लेवल का यूज़ कर सकते हैं।
ट्वेल्व फोर ट्वेंटी, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा लेवल्स मैं आपको आज डिस्क्राइब नहीं कर रहा हूँ। ये Nifty का व्यू पॉइंट हो गया, होप आपको समझ आ गए होंगे। ये दोनों बहुत ही मेजर लेवल है, तो किस साइड मार्केट इन किस लेवल को ब्रेक करती है वो आपको देखना पड़ेगा और उसके अकॉर्डिंग ट्रेड लेने पड़ेंगे। Nifty में हो गया, BankNifty में चलते हैं कि वहाँ क्या हो रहा है और वहाँ कैसे इंट्राडे मूव्स हम बहुत ज़्यादा डिस्कशन के लिए आज है नहीं। मार्केट गैप अप ओपन हुआ, फिर मार्केट अपर साइड ही सस्टेन कर रहा था, फिर थोड़ा डिप आया, पर लेवल्स को आज मार्केट ने ज़्यादा टेस्ट नहीं किया, ना इलेवन थ्री फिफ्टी को टेस्ट किया ना इलेवन फाइव हंड्रेड का, इन दोनों के बीच में ही मार्केट ने ट्रेड किया। और बहुत ज़्यादा कहीं भी आप देखेंगे कि एकदम से सडन कहीं भी मार्केट बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल नहीं हुआ। पहले मार्केट में स्लोली एक डिप आया था, फिर वहाँ पे बाइंग आई और फिर एक स्लोली हमने अप ट्रेंड जाते हुए देखा मार्केट में। बहुत शार्प अप मूव या डाउनफॉल हमने कहीं भी नहीं देखा। लेकिन ऐसा न्यू हाई लेवल पे वर्क कर रहा है मार्केट, तो ये ऐसा कॉमन नहीं है कि मार्केट इतना स्लो मोड में चल रहा हो। तो मार्केट में सडन मूव आने चाहिए आने वाले दिनों में। चलिए अब BankNifty पे चलते हैं, वहाँ देखते हैं। हमारा BankNifty का चार्ट है। BankNifty में हमारा फर्स्ट लेवल था ट्वेंटी सेवन थाउजेंड। ये मार्केट में मॉर्निंग में गैप के साथ ही ब्रेक हो चुका था। मिड में कोई लेवल आपको बताया नहीं थे। उसके बाद लेवल था हमारा ट्वेंटी सेवन थाउजेंड थ्री हंड्रेड। लेकिन ये मैंने आपको बताया था कांस्टेंट लेवल नहीं है, ये ट्रेंड लाइन के साथ लेवल चल रहा है, ठीक है। तो ये level time to time change होता रहेगा। अब ये जो आपको अपर लेवल दिख, लाइन दिख रही है ना, यही वो लेवल है और जोन है। वो यहाँ पे हमें ट्वेंटी सेवन सिक्स हंड्रेड दिख रहा है ऑलमोस्ट, लेकिन रियल में अगर हम लॉन्ग टर्म जहाँ पे ये चार्ट बनाया गया वहाँ पे ये डिफरेंट होगा। तो अब मार्केट में हमें क्या करना है, मैं आपको लॉन्गर टाइम फ्रेम पे लेके चलता हूँ, वहीं से हमें क्लियर डायरेक्शन मिलेगी BankNifty की। यहाँ बात कर रहे हैं आज की कैंडल की, और ये हमारी ट्रेंड लाइन चल रही थी, ठीक है। ये आज लेवल था ट्वेंटी सेवन थ्री हंड्रेड ऑलमोस्ट थ्री फिफ्टी दिख रहा है इसमें ये, क्योंकि कंटिन्यूस अप ट्रेंड है तो ये इंक्रीज होता रहेगा। तो आज की कैंडल की अगर बात करें तो कैंडल ने वो लेवल देखिए आप, ये ट्रेंड लाइन ब्रेक करने की कोशिश की है, लेकिन कल हमें कंफर्मेशन देखनी पड़ेगी। मैंने BankNifty में आपको कहा था कि अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक होती है, जैसे आज ब्रेक हो चुकी है, कल इसमें लेवल क्या आ रहा है, कल इसमें लेवल आ रहा है ट्वेंटी सेवन थाउजेंड फोर थर्टी। तो अगर कल भी मार्केट ट्वेंटी सेवन फोर थर्टी को ब्रेक कर देती है तो हमें ट्वेंटी एट थाउजेंड मिनिमम टेस्ट करना चाहिए मार्केट में, ठीक है। तो आप लॉन्ग्स बना सकते हैं BankNifty में ट्वेंटी एट थाउजेंड के लिए, और फिर हम इस ट्रेंड को ही ब्रेक कर देंगे, जो हमारा जोन था उसे हम ब्रेक कर देंगे, तो एक बहुत ही सडन हमें अपमूव देखने को मिल सकता है। तो BankNifty में कल की कैंडल बहुत इंपॉर्टेंट होगी, क्या मार्केट दोबारा इस चैनल में एंटर करेगी या फिर इसे ब्रेक करके सडन हमें अपमूव देखने को मिलेगा। थ्री सेवन फोर थर्टी फोर फिफ्टी ये लेवल कल के लिए याद रखिए कि मार्केट क्या इसके अबव सस्टेन कर पाती है या फिर नहीं। इंट्राडे लेवल्स अभी हम थोड़ा फोकस कम कर रहे हैं क्योंकि अब थोड़ा आप पोजिशनल ट्रेड्स बनाइए। हो सकता है कि मार्केट में अब एक ही दिन वो सडन मूव आए और फिर लेवल जो होंगे वो एक साथ ही तीन चार लेवल ब्रेक हो जाएंगे। इंट्राडे में जो लेवल बने आप उसके अकॉर्डिंग ट्रेड ले सकते हैं। जैसे आज क्या हुआ था, मार्केट जहां ओपन हुई थी ट्वेंटी सेवन नाइन्टी I think, 27,090, उसी के पास मार्केट ने आज सपोर्ट लिया और एक बाउंस दिया। तो आपको ऐसे ही इंट्राडे लेवल्स के अकॉर्डिंग अपने ट्रेड्स बनाने हैं। इस जोन में अभी कोई लेवल नहीं है क्योंकि इसमें लेवल्स परफेक्टली वर्क नहीं करेंगे। इंट्राडे लेवल्स ड्रॉ कीजिए और उसके अकॉर्डिंग अपने ट्रेड्स बनाइए मॉर्निंग की ओपनिंग के थ्रू, या फिर कोई स्ट्रेटजी या फिर इंडिकेटर यूज़ करके अपने ट्रेड्स बनाइए। लेवल्स को जब तक मार्केट इस रेंज में है लेवल्स को आप फॉलो मत कीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये हो गया हमारा चार्ट एनालिसिस। अब चल लेते हैं हमारी option chain पे कि वहाँ से डाटा के कुछ आइडिया मिल रहा है, कि वहाँ कोई क्लियर कट व्यू मिल रहा है। तो अगर हमारी option chain दिखते हैं तो अभी हमारे कॉल साइड मैक्सिमम ओआई हमें दिख रहा है 12,700 पे, और इमीडिएट रेजिस्टेंस हमें मेजर दिख रही है 12,500 पे, जो हमें charts पे भी दिख रहा है कि काफ़ी इंपॉर्टेंट जो हमारा टारगेट था ऑलमोस्ट अचीव हो रहा है। तो 12,500 ही एक रेजिस्टेंस पॉइंट दिख रहा है। काफ़ी अच्छा ओआई बिल्डअप है यहाँ पे, 22 लाख पोजीशंस है, तो काफ़ी मेजर बिल्डअप है। एंड इसके कंपैरेटिव अगर यहाँ पे देखेंगे तो ओनली 5 लाख, तो बहुत ही मेजर रेजिस्टेंस है एज पर option chain. लेकिन 12,300 पे अगर आप देखेंगे तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बनाया इन्होंने, और 12,400 पे भी, क्योंकि इंट्राडे में 20 लाख पोजीशंस ऐड हुई है, यहाँ पे 22 लाख पोजीशंस ऐड हुई है। बहुत ही ज़्यादा पुट राइटिंग हुई है, आप इंट्राडे में देखेंगे तो 12,300 पे भी एंड 12,400 पे भी। तो मार्केट मेजर रेजिस्टेंस अभी 12,500 देख रहे हैं, जो मैंने आपको charts पे बताया कि अगर उसको ब्रेक करती है तो आप फर्दर ट्रेड बना सकते हैं। option chain के हमारा टारगेट आ रहा है 12,700 में, अगर रिवर्सल लेती है तो यहाँ पे हमें सपोर्ट दिख रहा है 12,300 पे। तो आज की वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, बहुत ही बहुत सारी हमने जनरलाइज बातें की, आज हमने स्पेसिफिक लेवल आपको नहीं बताए क्योंकि मार्केट है ही अभी ऐसी सिचुएशन में और मैं आपको कोई रॉन्ग एडवाइस नहीं देना चाहता हूँ। फिर भी आपकी कोई भी क्वेरीज है, आपको डिस्कशन करना चाहते हैं, आपका कोई व्यू पॉइंट शेयर करना है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिए, वहाँ हम, वहाँ हम डिस्कशन कर सकते हैं और मैं आपको रिप्लाई भी करूँगा। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.